ये टैगलाइन वैसे तो किसी और कंपनी ने स्टार्ट की थी, बट लगता है कि इस फील्ड में भी होंडा ने ये प्रूव कर दिया कि हम बोलते नहीं, करके दिखाते हैं। होंडा WRV आप में से काफी सारे लोगों के कमेंट्स थे कि मैंने अपनी टॉप फाइव sub compact SUV वाली वीडियो में होंडा WRV को क्यों नहीं इंक्लूड किया। तो गाइज उसका रीजन मैं आपको अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा, क्योंकि अभी अगर मैंने आपको वो रीजन बताया तो आप उसे रिलेट नहीं कर पाएंगे एंड सब कुछ वेग मतलब अनक्लियर सा रहेगा आपके लिए। उससे पहले आप लोगों की डिमांड पे हम देखेंगे WRV के कुछ Pros and cons. एंड सिर्फ इतना ही नहीं, बीच-बीच में मैं आपको ये भी बताता रहूंगा कि ये गाड़ी किन-किन लोगों के लिए बनी है या फिर किन-किन लोगों के लिए नहीं बनी है। And I am sure by the end of this video आप ये खुद डिसाइड कर लेंगे कि WRV आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस है या फिर नहीं। तो हमेशा की तरह हम स्टार्ट करेंगे इसके प्रोज से, मतलब कि ये गाड़ी किन-किन लोगों को कंसीडर करनी चाहिए। सो गाइज अगर WRV के इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें टू टाइप्स के इंजन आपको मिलते हैं। एक है 1.2 लीटर का होंडा का आइकॉनिक आईवीटेक इंजन जो प्रोड्यूस करता है around 88 bhp of power and 110 newton metres of torque. And दूसरा जो इंजन है वो है 1.5 लीटर का डीजल इंजन जो प्रोड्यूस करता है around 98 bhp of power and 200 newton metres of torque. But honestly speaking अगर आप इस कार को लेने का मन ऑलरेडी बना चुके हैं तो मैं आपको इसका पेट्रोल वेरिएंट लेना रिकमेंड करूंगा। हो सकता है आपको लोअर एंड में वो थोड़ा अंडर पावर्ड लगे, बट अगर उसके रिफाइनमेंट लेवल की बात करें तो ये होंडा के 1.2 लीटर आईवीटेक इंजन के रिफाइनमेंट्स लेवल काफी ज्यादा शानदार है। एंड इस सेगमेंट में मुझे नहीं लगता कोई और कार है जो इतनी ज्यादा रिफाइंड इंजन के साथ आती है, क्योंकि होंडा हमेशा से अपने रिफाइंड पेट्रोल इंजन यानी आईवीटेक इंजन के लिए जानी जाती है एंड वो आपको WRV में भी देखने को मिलेगा। तो अगर आप भी उन लोगों में से है जिनकी फर्स्ट प्रेफरेंस ये होती है कि हमें एक लेस नॉइज वाला इंजन चाहिए, तो WRV का 1.2 लीटर का आईवीटेक इंजन आप कंसीडर कर सकते हैं। अगर इसके इंटीरियर के कैबिन स्पेस की बात की जाए तो ट्रस्ट मी इस सेगमेंट में दूसरी और कोई कार नहीं है जो WRV से ज्यादा स्पेशियस कैबिन आपको प्रोवाइड करे। चाहे बात कर लें इसके प्लेंटी ऑफ लेग रूम की, हेडरूम की या फिर इसके शोल्डर रूम की। एंड वैसे भी इसमें कोई सरप्राइज होने की बात नहीं है क्योंकि होंडा हमेशा से ही सिडान्स बनाने में एक्सपर्ट रहा है एंड इस वजह से होंडा की आपको ज्यादातर कार्स में रियर सीट में स्पेस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती।
चाहे वो बात कर ली जाए सब कॉम्पैक्ट सिडान अमेज की, या फिर प्रीमियम हैचबैक जैज की, या mid size sedan Honda City की, या फिर WRV की भी। तो आप में से जो लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि आपको एक स्पेशियस क्रॉसओवर चाहिए तो Honda WRV आप आंख बंद करके परचेस कर सकते हैं, क्योंकि इसके जितना शानदार रियर सीट एक्सपीरियंस आपको इस सेगमेंट में कहीं और नहीं मिलेगा। इनफैक्ट स्पेस के मामले में ये आपको इस सेगमेंट की कार लगेगी ही नहीं, आपको लगेगा कि ये एक ऊपर वाली सेगमेंट की कार है। होंडा की कार हो और कैबिन में वो प्रीमियमनेस ना हो, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। और ये चीज आपको WRV में भी देखने को मिलेगी, क्योंकि WRV के जैसे इंटीरियर की फिट एंड फिनिश आपको इस सेगमेंट में कोई और कार प्रोवाइड नहीं करती। तो अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिनका शौक है एक प्रीमियम इंटीरियर वाली कार लेना, तो इसके प्रीमियम इंटीरियर होने की वजह से WRV आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस है। इसके बाकी फीचर्स जानने से पहले हम देखेंगे इसके सेफ्टी फीचर्स को। तो सेफ्टी में WRV में आपको मिलते हैं two airbags, ABS with EBD, anti theft alarm, day and night IRVM, high speed alert system and साथ ही साथ side and front impact beams, जो कि सेफ्टी के हिसाब से इसे एक रॉबस्ट कार भी बनाते हैं। इसके अलावा अगर हम इसके बाकी फीचर्स की बात करें तो BS6 WRV में आपको मिलेंगे फ्रंट में horizontal slatted grille, projector headlamps with LED DRLs, जो कि WRV के facelift को पहले से ज्यादा अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ कुछ लोगों की कंप्लेंट्स थी कि WRV के सिर्फ टॉप एंड डीजल वेरिएंट में ही आपको cruise control का ऑप्शन आता है, बट होंडा ने अब आपकी सुन ली and BS6 WRV facelift में आपको अब पेट्रोल वेरिएंट में भी cruise control का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके साथ 7 inch infotainment touch screen with navigation system, mirror link and Apple CarPlay. इसके अलावा आपको इसमें वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ भी मिलती है, जो इसे फीचर्स के मामले में भी एक अच्छी डील बना देते हैं। बूट स्पेस, गाइस आपने जनरली देखा होगा कि जनरली जो भी क्रॉसओवर होती है या फिर सब कॉम्पैक्ट SUVs भी होती हैं, उसमें अगर आपको रियर सीट में ज्यादा स्पेस मिले तो कहीं ना कहीं बूट स्पेस को उससे थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। बट WRV में आपको ये चीज देखने को बिल्कुल नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको इसका कैबिन तो स्पेशियस मिलता ही है एंड साथ में आपको इसके बूट स्पेस से कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि WRV में आपको मिलता है best in class massive 363 litres का बूट स्पेस। इसलिए अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो वीकेंड्स में अपनी फैमिली के साथ ट्रिप्स पे निकल जाते हैं काफी सारे लगेज के साथ, तो WRV आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है एंड I am sure आपको इसे कंसीडर करना चाहिए।
कितना देती है? ये टैगलाइन वैसे तो किसी और कंपनी ने स्टार्ट की थी, बट लगता है कि इस फील्ड में भी होंडा ने ये प्रूव कर दिया कि हम बोलते नहीं करके दिखाते हैं, क्योंकि WRV अपने सेगमेंट की मोस्ट फ्यूल एफिशिएंट कार है, चाहे वो बात कर ली जाए इसके पेट्रोल वेरिएंट के फ्यूल एफिशिएंसी की या फिर इसके डीजल वेरिएंट की। एक बार को हो सकता था कि मारुति का 1.5 लीटर का डीजल इंजन इसकी फ्यूल एफिशिएंसी को बीट कर सकता था, बट वो 1.5 लीटर का डीजल इंजन मारुति ने अब डिसकंटिन्यू कर दिया है। तो बचा सिर्फ होंडा का आईडीटेक इंजन, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा फ्यूल एफिशिएंट है, एंड साथ ही साथ इसका पेट्रोल वेरिएंट भी अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा फ्यूल एफिशिएंट है। सो गाइस, ये थे WRV के कुछ प्रोज, एंड क्योंकि आपको ये ना लगे कि अब मैं इसकी तारीफ किए जा रहा हूं, इसलिए अब मैं आपको बताऊंगा इसके कुछ कॉन्स के बारे में कि ये गाड़ी किन किन लोगों को कंसीडर नहीं करनी चाहिए। गाइस, इसका जो फर्स्ट कॉन है उसके लिए मैं सिर्फ उन लोगों को ब्लेम करूंगा जो इसे एक Sub-Compact SUV कहते हैं। आई I mean mean, हम लोग कौन होते हैं यार इसे एक Sub-Compact SUV बोलने वाले, जबकि होंडा पब्लिकली खुद नहीं बोलता कि ये एक Sub-Compact SUV है। ना ही SUV वर्ड इसके लिए आपको होंडा के किसी एडवर्टाइजमेंट में देखने को मिलेगा, ना ही आपको इनकी साइट पे क्लियरली मेंशन होगा कि ये एक SUV है। एटलीस्ट मेरी नजर में तो नहीं है। अगर आपको ऐसा कुछ दिखता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर मुझे उसके बारे में बताएं। एंड यही एक मेजर रीजन था कि मैंने इसको अपनी टॉप 5 Sub-Compact SUV वाली वीडियो में इंक्लूड नहीं किया था, क्योंकि WRV को आप देखें तो ये एक सब कॉम्पैक्ट क्रॉसओवर है। Sub-Compact का मतलब इंडिया के अकॉर्डिंग इसकी लेंथ 4 मीटर से कम है, तो उसे हम Sub-Compact कहते हैं। एंड बस होंडा ने इसे एक थोड़ा SUV लुक देने के लिए फ्रंट से इसे एक बोल्ड लुक दे दिया है, इसका ग्राउंड क्लियरेंस 190 mm कर दिया है, एंड साथ ही साथ इसे एक बॉडी क्लैडिंग भी दे दी है, जिसकी वजह से आपको थोड़ा SUV वाला फील इसमें आता है। But trust me, WRV is a sub compact crossover. तो प्लीज इस प्यारे से क्रॉसओवर सेगमेंट को यार Sub-Compact SUV वाले सेगमेंट में इंक्लूड मत करो जबरदस्ती। एंड या तो आप इसे क्रॉसओवर मान लो, या फिर अगर आप इसे एक Sub-Compact SUV बोलते भी हो तो फिर ये बात मत सोचा करो कि WRV किसी भी एंगल से Sub-Compact SUV जैसी नहीं दिखती। आई I mean mean, कैसे दिखेगी वो Sub-Compact SUV जैसी, जबकि वो एक क्रॉसओवर है। एंड स्टिल अगर आप इसे कंपेयर करते हैं दूसरी Sub-Compact SUV से भी, तो बाहर से जब आप इसके एक्सटीरियर को कंपेयर करते हैं तो अंदर से आप क्यों नहीं करते उसे कंपेयर, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि WRV जितना roominess, premium cabin and best in class boot space किसी और Sub-Compact SUV में आपको देखने को मिलता है। इसलिए अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो एक Sub-Compact SUV लेना चाहते हैं एंड सोचते हैं कि WRV का लुक Sub-Compact SUV जैसा नहीं लगता, तो शायद ये गाड़ी आपके लिए नहीं बनी है। इसका जो दूसरा मेजर कॉन है वो है इसमें कोई भी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ना होना, क्योंकि WRV में आपको मिलता है सिर्फ एक मैनुअल ट्रांसमिशन। तो अगर आप उन लोगों में से हैं जो इस प्राइस रेंज में एक ऑटोमेटिक कार ढूंढ रहे हैं तो फिर तो मतलब बात ही खत्म हो गई, क्योंकि WRV में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं है, इसलिए ये गाड़ी ऑटोमेटिक लवर्स के लिए नहीं बनी है।
इसका जो लास्ट कॉन है वो है इसका नॉइजी डीजल इंजन। गाइस भले ही इसका डीजल इंजन काफी ज्यादा टॉकी हो, बट अगर आप उसके रिफाइनमेंट्स देखेंगे तो होंडा के 1.5 लीटर के आईडीटेक इंजन के रिफाइनमेंट्स इतने ज्यादा शानदार नहीं है जितना कि इस प्राइस रेंज में आपको दूसरी कार के डीजल इंजन में मिल जाएंगे। जैसे इस प्राइस रेंज में आपको डीजल इंजन में फोर्ड की एकोस्पोर्ट मिलती है, उसके डीजल इंजन का रिफाइनमेंट्स काफी ज्यादा शानदार है अगर हम उसे होंडा के आईडीटेक इंजन से कंपेयर करें तो। तो अगर आप उन लोगों में से हैं जो WRV में इंटरेस्टेड तो हैं बट आपको इसका रिफाइंड इंजन चाहिए, तो मैं आपको इसके पेट्रोल इंजन को लेना रिकमेंड करूंगा। वो आपको थोड़ा अंडर पावर जरूर लग सकता है, बट ट्रस्ट मी उसके रिफाइनमेंट्स लेवल कोई भी कार इस सेगमेंट में मैच नहीं कर सकती। तो एंड अगर आप एक डीजल लवर है तो मुझे नहीं लगता कि आपके लिए ये वाला कॉन कोई मायने रखता है। सो गाइज ये थे WRV के कुछ Pros and cons. तो आप मुझे अब नीचे दिए कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप WRV को कंसिडर करेंगे या फिर नहीं करेंगे तो क्यों करेंगे एंड नहीं करेंगे तो किस वजह से नहीं करेंगे। एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो please hit the like button.